हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम आपके लिए सिलेक्टेड प्रश्नों का PRACTICE SET लेकर आए हैं जिसमें कुल 44 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। ये सभी प्रश्न TGT, PGT, LT grade के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, हमारा प्रश्न नंबर वन है, रेशम में उपस्थित मुख्य घटक होता है। ए में है सेरेसिन, बी में है फाइब्रिन, सी में है किरेटिन, डी में है कैरोटीन। तो इसमें से सही विकल्प चुने तो इसका कूट भी है। कूट ए में है ए बी और कूट दो में है बी एंड सी और थ्री में है सी एंड डी, फोर में है ए एंड डी। तो देखते हैं कि जो सेरिसिन होता है, जो रेशम होता है, जो रेशम होता है इसमें दो चीज पाया जाता है। एक पाया जाता है प्रोटीन और दूसरा पाया जाता है गोंद। तो जो प्रोटीन पाया जाता है उसका नाम है फाइब्रिन। क्या नाम है उसका? नाम है फाइब्रिन। और जो गोंद है उसका नाम है सेरेसिन। तो इसलिए जो रेशम है उसमें सेरिसिन भी हो जाएगा सही और फाइब्रिन भी सही हो जाएगा। तो जो कूट है उसमें सही विकल्प होगा ए एंड बी। तो ए एंड बी पहले वाले ऑप्शन में है, तो इसलिए हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशम के धागे के उत्पादन के लिए कोवा यानी कि कोकून के प्रसंस्करण के चरणों को सही क्रम में व्यवस्थित करिए। प्रसंस्करण माने प्रोसेसिंग, जिसके द्वारा रेशम का धागा तैयार होता है। तो इसमें ए में दिया है कताई, बी में दिया है गोद छुड़ाना जिसको डीगमिंग बोलते हैं, सी में दिया है बेलिंग, डी में भारण जिसको बोलते हैं वेटिंग, और ई में दिया है छटाई करना या सॉर्टिंग, एफ में रील बनाना जिसको रीलिंग कहते हैं। अब इसको हमें क्रम से लिखना है, तो सबसे पहला जो क्रम आ जाएगा वो हमारा आ जाएगा सॉर्टिंग का। क्या? सॉर्टिंग। और सॉर्टिंग के बाद जो आएगा वो हमारा रीलिंग का आ जाएगा। क्या आ जाएगा? रीलिंग। और रीलिंग के बाद जो हमारा आता है वो आएगा बेलिंग। बेलिंग मतलब होता है गांठ लगाना, ठीक है। और बेलिंग के बाद फिर आता है स्पिनिंग या कताई जिसको बोलते हैं। और कताई के बाद फिर आ जाएगा गोद छुड़ाना जिसको कहेंगे डीगमिंग।
डीगमिंग, और डीगमिंग के बाद जो सबसे लास्ट में आएगा वो होता है वेटिंग। वेटिंग सबसे लास्ट में जो उसमें उसका भार बढ़ा, क्योंकि रेशम सबसे हल्का रेशा होता है तो उसका भार बढ़ाने के लिए उसमें वेटिंग प्रोसेस की जाती है। तो सबसे पहले सॉर्टिंग हो गया, सॉर्टिंग किसमें है, ई, फिर उसके बाद रीलिंग है एफ, फिर उसके बाद बेलिंग है सी, फिर कताई है ए, डीगमिंग जो है ये बी में है ऑप्शन, और वेटिंग जो है ये डी में है। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा E F E A B, E F C A B D, ठीक है। तो हमारा तीसरा जो ऑप्शन रहेगा वो सही हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिलामेंट, कोर्स, डुपियन, नाइल किसके प्रकार हैं? तो ऑप्शन ए में है कपास, ऑप्शन बी में है लिनन, ऑप्शन सी में है ऊन, ऑप्शन डी, डी में है रेशम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेशम, क्योंकि ये सभी जो है यह रेशम के ही प्रकार हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिल्क विज्ञान को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है एरिकल्चर, ऑप्शन बी में है सेरीकल्चर, ऑप्शन सी में है पीसीकल्चर, ऑप्शन डी में है ओलीकल्चर कल्चर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सेरीकल्चर, क्योंकि रेशम के पालन को सेरीकल्चर कहते हैं या जिसको कहते हैं सिल्क विज्ञान। सिल्क मतलब रेशम या रेशम विज्ञान को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर कहते हैं। और पीसीकल्चर ये मत्स्य उद्योग को कहते हैं या मत्स्य पालन, मत्स्य पालन को पीसीकल्चर कहते हैं। और आलू उत्पादन को ओलेरीकल्चर कहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सेरीकल्चर। अगला देखते हैं, प्रोटीन जो कच्चे रेशम में उपस्थित होते हैं, ऑप्शन ए में केराटिन, ऑप्शन बी में है फाइब्रिन, ऑप्शन सी में है एल्बुमिन, ऑप्शन डी में है ग्लोबुलिन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फाइब्रिन। जो रेशम होता है उसमें फाइब्रिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, रेशम कीट के कपड़े पर कौन सी विशेष परिसज्जा उपयोग की जाती है? मतलब सिल्क का जो वस्त्र होता है उस पर कौन सी परिसज्जा की जाती है?
ऑप्शन ए में है कार्बोनाइजिंग, ऑप्शन बी में है वेटिंग, ऑप्शन सी में सैनफोराइजिंग, ऑप्शन डी में है टेंडरिंग। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वेटिंग, क्योंकि जो रेशम के वस्त्र होते हैं वो बहुत हल्के होते हैं, इसलिए उन पे वेटिंग परिसज्जा की जाती है, जिससे उनका भार बढ़ाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशमी कपड़ों पर लगे धब्बे को छुड़ाया जा सकता है। ऑप्शन ए अवशोषक विधि से, ऑप्शन बी में है घोलक विधि से, ऑप्शन सी में है रसायन विधि से, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रेशमी कपड़ों पर जो दाग धब्बे लगते हैं उनको अवशोषक विधि द्वारा छुड़ाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशम के कीड़ों की सबसे निष्क्रिय अवस्था कौन सी होती है? तो जो रेशम के कीड़े होते हैं उनकी चार अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी चार अवस्थाएं होती हैं देख लीजिए। उनकी चार अवस्थाएं होती हैं। पहली होती है अंडा, फिर होती है लार्वा, फिर प्यूपा और उसके बाद फिर कीड़ा। ठीक है, तो ये चार अवस्था होती है। इसी में प्यूपा अवस्था के बाद कोकून का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? कोकून। कोकून वह होता है जब रेशम का कीड़ा अपने मुख ग्रंथियों से लार निकाल के अपने पूरे बॉडी के ऊपर कवरिंग बना लेता है, उस अवस्था को कहते हैं कोकून। वो पूरे बॉडी को ही ढक लेता है, तो अवस्था होती है कोकून। तो जो सबसे निष्क्रिय अवस्था कौन सी होती है? यही होती है कोकून की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कोकून। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। रेशम अथवा रेयान से निर्मित झीना वस्त्र, झीना मतलब होता है महीन वस्त्र कहलाता है। ऑप्शन ए में रेशम, ऑप्शन बी में है शिफॉन, ऑप्शन सी में कैम्पलेट, ऑप्शन डी में है चिनोन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शिफॉन, क्योंकि रेशम और रेयान से निर्मित जो महीन वस्त्र बनते हैं उनको शिफॉन कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रेशम एक, फिर खाली स्थान है, रेशा या तंतु है, तो कैसा तंतु है? ऑप्शन ए में है सेलुलोज, ऑप्शन बी में है खनिज युक्त, ऑप्शन डी में सी में है प्रोटीन युक्त, ऑप्शन डी में है धातु युक्त। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेशम जो है वह प्रोटीन युक्त रेशा है। जो सेलुलोज रेशा होता है उसमें आता है कपास, लिनन, हेम्प, ये सब सेलुलोजिक रेशा हैं। और जो खनिज में आ जाता है एस्बेस्टस, ठीक है, और प्रोटीन में क्या आता है, एक रेशम आता है और एक ऊन आता है। ठीक है, तो इसलिए इसका सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रेशम एक प्रोटीन युक्त रेशा है। और प्रोटीन कौन सी पाई जाती है, फाइब्रिन प्रोटीन पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तंतु जो ताप का अच्छा सुचालक है। तो जो ताप का अच्छा सुचालक है, ऑप्शन ए में है रेशम, ऑप्शन बी में है ऊन, ऑप्शन सी में है नायलॉन, ऑप्शन डी में है कपास। तो ताप का अच्छा सुचालक, सुचालक क्या होता है, ऐसा वस्त्र जो हम गर्मी में पहने तो हमें शीतलता प्रदान करे, उसे हम ताप का सुचालक कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कपास। कपास जो है यह एक गुड कंडक्टर है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वह तंतु जिसकी सोखने की क्षमता कम है। ऑप्शन ए में है नायलॉन, ऑप्शन बी में है कपास, ऑप्शन सी में है रेशम, ऑप्शन डी में है ऊन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रेशम। रेशम के अंदर जो अवशोषकता का गुण होता है, जो पानो, पानी सोखने की सब क्षमता होती है, वह सबसे कम होती है। और सबसे ज्यादा किसमें होती है, अगर ज्यादा की बात करें तो सबसे ज्यादा ऊन में होती है और कपास में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कथन दिया गया है, रेशम उतना ही लचीला होता है जितना कि ऊन। कारण दिया है रेशम के रेशों में सिस्टीन कड़ियां भी होती हैं। तो इसमें कूट में दिया है ए और आर दोनों सही हैं, दूसरे में है ए और आर दोनों गलत हैं, तीसरे में है ए सही है परंतु आर गलत है, चौथे में है ए गलत है परंतु आर सही है। तो देखते हैं ए में रेशम उतना ही लचीला होता है जितना कि ऊन, यह सेंटेंस बिल्कुल गलत है क्योंकि ऊन जो होता है वह रेशम से ज्यादा लचीला होता है और रेशम जो है वह ऊन से कम लचीला होता है, इसलिए हमारा पहला ए गलत हो गया। दूसरा, रेशम के रेशों में सिस्टीन कड़ियां भी होती हैं, यह भी गलत है क्योंकि रेशम के रेशे में सिस्टीन कड़ियां नहीं पाई जाती, इसलिए हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ए और आर दोनों गलत हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशे बाल मतलब डैश है खाली जगह, उसके बाद रेशे बाल के जलने की बदबू देते हैं, मतलब कौन से रेशे हैं जो जिनके जलने पर बाल जैसी बदबू आती है। तो ऑप्शन ए में है फ्लैक्स, ऑप्शन बी में है प्रोटीन, ऑप्शन सी में है नायलॉन, ऑप्शन डी में है रेयान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रोटीन।
क्योंकि जो प्रोटीन युक्त फाइबर होते हैं, रेशे होते हैं, उनको जलाने से बाल जैसी बदबू आती है। अगला हमारा क्वेश्चन है, जंगली रेशम सूक्ष्मदर्शी के नीचे संवर्धित रेशम से भिन्न दिखता है। ऑप्शन ए में है सत्य, ऑप्शन बी में है असत्य, ऑप्शन सी में है संबंधित नहीं, ऑप्शन डी में है विवादित। ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सत्य। मतलब जो जंगली रेशम होता है, यह उत्पादित रेशम जो होता है उससे यह अलग दिखता है। संवर्धित का मतलब उत्पादित, जैसे उत्पादित रेशम वे रेशम होते हैं जो वस्त्र बनाने के उद्देश्य से उनका उत्पादन किया जाता है, और जंगली रेशम वो वे रेशम होते हैं जैसे अरंडी वगैरह के पेड़ पर अपने आप उगाते हैं और वहां पे कीड़े पलते हैं और उनसे जो रेशम निकलता है वो जंगली रेशम होता है। तो दोनों की संरचना सूक्ष्मदर्शी वो भिन्न होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खाली जगह है, उसके बाद है उष्मा का कुचालक है। ऑप्शन ए में है सूत, ऑप्शन बी में है रेशम, ऑप्शन सी में है लीलन, ऑप्शन डी में है रेयान। तो इसमें होगा सही आंसर रेशम। रेशम क्या होता है? रेशम यह उष्मा का कुचालक होता है, क्योंकि रेशम के बने वस्त्र हम सर्दी में पहन सकते हैं, यह शरीर को गर्मी प्रदान करेंगे, क्योंकि इनकी अवशोषकता कम होती है तो पसीने वगैरह ये नहीं सूखते हैं। और सूत की अगर बात करें तो यह अच्छा कंडक्टर होता है, यह सुचालक होता है, लीलन भी सुचालक होता है। और रेयान की बात करें तो रेयान में विस्कस रेयान और क्यूप्रामोनियम रेयान, ये दोनों रेयान जो है ये अच्छे सुचालक होते हैं, लेकिन एसीटेट रेयान जो है वह कुचालक होता है। तो इसका जो सही आंसर हो गया वह हो जाएगा रेशम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अत्यधिक हल्का रेशा है। ऑप्शन ए में है रेशम, ऑप्शन बी में एक्रेलिक एक्रिलिक, ऑप्शन सी में है टेरिलीन, ऑप्शन डी में है पॉलीप्रोपाइलीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेशम, क्योंकि अगर हल्के रेशों की बात करें तो सबसे हल्का जो प्राकृतिक रेशा है वो कौन सा है? रेशम होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, ससमीरा S A S M I R A का सही पूर्ण रूप बताइए। ऑप्शन ए में है silk and synthetic mills and research association, option B में है synthetic and art silk mills and research association, option C में है silk and art silk mills and research association, option D में है standard and specifications of mills and research association. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इसका जो फुल फॉर्म है वो है synthetic and art silk mills and research association. अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेरीकल्चर निम्न बनाने की प्रक्रिया है, मतलब सेरीकल्चर से क्या बनता है? तो सेरीकल्चर से रेशम बनता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रेशम। अगला देखते हैं, रेशम निर्माण की विधि या उसके अध्ययन को कहते हैं। ऑप्शन ए में है एरिकल्चर, ऑप्शन बी में है पीसीकल्चर, ऑप्शन सी में है कॉलोनी कल्चर, ऑप्शन डी में है सेरीकल्चर। तो रेशम के अध्ययन को या रेशम बनाने की विधि या रेशम प्रक्रिया जो भी है सब कहलाता है सेरीकल्चर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सेरीकल्चर। अगला देखते हैं, किस प्रकार के सिल्क में कीड़े को मारा नहीं जाता है? जब सिल्क का निर्माण होता है तो उस समय कीड़े को मारा नहीं जाता है। तो ऑप्शन ए में है मूगा, ऑप्शन बी में है टसर, ऑप्शन सी में है इरी, ऑप्शन डी में है डुपियन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मूगा। मूगा रेशम जो होता है इसमें रेशम के कीड़े को मारा नहीं जाता है। अगला क्वेश्चन है, रेशमी कपड़ों पर लगे दाग धब्बों को छुड़ाया जा सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अवशोषक विधि द्वारा। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन होगा, वह विधि जिसमें कोकून को गर्म पानी में डालकर नर्म किया जाता है वह धागा ढूंढा जाता है, क्योंकि जब धागा मिलता है तो फिर उसको रील पर लपेटते हैं, तो वह विधि क्या कहलाती है? ऑप्शन ए में है थ्रोइंग, ऑप्शन बी में है रीलिंग, ऑप्शन सी में है वीविंग, ऑप्शन डी में है रियरिंग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए थ्रोइंग। थ्रोइंग ऐसी विधि है जिसमें कोकून को जब गर्म पानी में डालते हैं तो उसके बाद निकालने के बाद उसके धागे का छोर ढूंढा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशम के कपड़ों पर किस विशेष परिसज्जा को किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वेटिंग, क्योंकि रेशम का कपड़ा सबसे हल्का होता है तो उसके वेट को बढ़ाने के लिए, भार को बढ़ाने के लिए उस पर भारण की प्रक्रिया या वेटिंग की प्रोसेस की जाती है। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन जो कच्चे रेशम में पाया जाता है, तो रेशम में दो चीज पाया जाता है, एक फाइब्रिन प्रोटीन और दूसरा सिरेशिन। सिरेशिन क्या है? यह गोद है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, फाइब्रिन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूत जो एक जानवर कीड़े के कोकून से बनता है वह है, तो इसमें ऑप्शन ए में दिया है ऊन, ऑप्शन बी में रेशम, ऑप्शन सी में सूत, सूती वस्त्र या सूत, ऑप्शन डी में रेयान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रेशम, क्योंकि रेशम ही एक रेशा है जो हमें रेशम के कीड़े से जो कोकून बनता है उससे प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी छपाई की विधि नहीं है? ऑप्शन ए में है ब्लॉक, ऑप्शन बी में है रोलर, ऑप्शन सी में स्टेंसिल, ऑप्शन डी में है बाटिक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बाटिक। बाटिक जो है यह छपाई की विधि नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोद जो कच्चे रेशम में होता है, तो कच्चे रेशम में जो गोद होता है उसको सिरेशिन कहते हैं। क्या कहते हैं? सिरेशिन। तो सिरेशिन ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। सिरेशिन नामक गोद रेशम में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, ऊन को नमी, ताप एवं दाब द्वारा आपस में उलझाकर जमाना कहलाता है। ऑप्शन ए में है शियरिंग, ऑप्शन बी में है फेल्टिंग, ऑप्शन सी में है कोहेसिवनेस, ऑप्शन डी में है क्रीम्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फेल्टिंग, क्योंकि जब ऊन के नमदे को, इसको नमदा भी बोलते हैं, उसको उचित नमी, ताप और दाब देकर आपस में उलझाकर उसको जमाया जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उस प्रक्रिया को फेल्टिंग बोलते हैं या नमदा बनाना बोलते हैं। तो इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशम के कीड़ों को बड़े पैमाने पर पालने तथा व्यवस्थापन को कहते हैं सेरीकल्चर कहते हैं। जहां रेशम कीड़े का पालन आया या उसका व्यवस्थापन आया तो या रेशम से जो वस्त्र बनाते हैं उसकी प्रक्रिया, तो ये सब किसके अंतर्गत आएगा? यह सेरीकल्चर के ही अंतर्गत आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पहले रेशम का उत्पादन हुआ था। ऑप्शन ए है भारत में, ऑप्शन बी जापान में, ऑप्शन सी में है फ्रांस में, ऑप्शन डी में है चीन में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चीन में, क्योंकि सबसे पहले रेशम का उत्पादन चीन में हुआ था। और चीन रेशम की देवी किसको कहते हैं? क्योंकि वही सबसे पहले रेशम को देखी थी। तो अगर रेशम की देवी आ जाए तो नाम लिख लीजिएगा, रेशम की देवी कहते हैं सी लिंग ची। सी लिंग ची को रेशम की देवी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेशम के कीड़े का जीवन चक्र होता है लगभग, ऑप्शन ए में है 24 से 30 दिनों तक, ऑप्शन बी में है सैंतीस से तिरसठ दिनों तक, ऑप्शन सी में है इकहत्तर से बयासी दिनों तक, ऑप्शन डी में है 90 से 120 दिनों तक। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सैंतीस से तिरसठ दिनों तक, क्योंकि रेशम के जो कीड़े होते हैं उनका जीवन काल जो होता है वो स्पेशली दो माह तक होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रेशम है, ऑप्शन ए में है प्राकृतिक रेशा, ऑप्शन बी में है कृत्रिम रेशा, ऑप्शन सी में है दोनों, तो ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्राकृतिक रेशा, क्योंकि रेशम एक प्राकृतिक रेशा है, यह प्रकृति में रेशे के रूप में मिलता है, और कृत्रिम रेशा वे रेशे होते हैं जो प्रकृति में प्राकृतिक रूप से उपलब्ध नहीं होते हैं, उनको मानव बनाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्राकृतिक रेशा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक प्राकृतिक प्रोटीन तंतु है, ऑप्शन ए में है नायलॉन, ऑप्शन बी में रेशम, ऑप्शन सी में कपास, ऑप्शन डी में पॉलिएस्टर। तो जहां प्रोटीन की बात आती है तो वहां पर दो रेशे आएंगे, एक ऊन आ जाएंगे और एक रेशम। तो ऊन यहाँ है नहीं, इसलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा रेशम। रेशम क्या है? एक प्राकृतिक प्रोटीन तंतु है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रेशम की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी गलत है? उच्च तनाव सामर्थ्य और अति सूक्ष्म व्यास के कारण इसके वस्त्र हल्के बनते हैं, बिल्कुल सही। इसका विशिष्ट गुरुत्व 2.5 होता है, यही गलत है, क्योंकि इसका विशिष्ट गुरुत्व जो होता है यह 1.5 होता है, 2.5 नहीं 1.5 होता है। आगे भी पढ़ लेते हैं। यह नमी को जल्दी सोखता है तथा अवशोषण क्षमता अधिक होने के कारण पहनने में आरामदायक होता है, यह भी सही है। इसके बाद इसकी सूखी धुलाई करनी चाहिए, इस पर एच टू ओ टू तथा एस ओ टू ब्लीच का प्रयोग करना चाहिए, तो ये भी सही है, ये भी सही है। इसमें गलत कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, इसका जो गुरुत्व होता है वह 1.5 होता है, ना कि 2.5। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वस्त्रों का राजा किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए में है लिनन, ऑप्शन बी में है रेशम, ऑप्शन सी में है कपास, ऑप्शन डी में है जूट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर we, B. वस्त्रों का राजा जो कहते हैं वो हम कहते हैं रेशम को। अगर यही वस्त्रों की जगह आ जाए तंतु, तंतु या रेशों का राजा आ जाए तब फिर हम कहेंगे कपास को। ठीक है, तो ये डिफरेंस आप सब समझिएगा। अगर वस्त्र आ जाए तो वस्त्रों का चाहे राजा पूछे चाहे रानी पूछे, हम बात करेंगे रेशम की। लेकिन अगर तंतु पूछ ले कि तंतु का राजा कौन है तो फिर कपास आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र में किस चरण में तंतु पैदा करता है? ऑप्शन ए में है अंडा, ऑप्शन बी में है डिंबक, ऑप्शन सी में है प्यूपा, ऑप्शन डी में है पूर्ण कीट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्यूपा अवस्था में ही जो रेशम का कीट होता है वह तंतु पैदा करता है, वह लार निकालता है और अपने शरीर के ऊपर लपेटने लगता है। तो वही प्यूपा के बाद क्या बनता है, कोकून बन जाता है, जिससे हमें रेशम का धागा प्राप्त होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्यूपा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंडे से कीड़ा बनने तक की अवस्थाओं का कौन सा सही क्रम है? ऑप्शन ए में है अंडा, प्यूपा, लार्वा, कीड़ा। बी में है प्यूपा, लार्वा, अंडा, कीड़ा। ऑप्शन सी में है प्यूपा, अंडा, लार्वा, कीड़ा। ऑप्शन डी में है अंडा, लार्वा, प्यूपा, कीड़ा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अंडा, फिर लार्वा, फिर प्यूपा, फिर कीड़ा। इसका एक सूत्र भी है, इससे आप याद कर लीजिएगा, अल्प्यूकी। आ से अंडा हो गया, ला से लार्वा, प्यू से प्यूपा और की से कीड़ा। तो ये सीक्वेंस याद रखिएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला देखते हैं, सभी प्राकृतिक तंतु केवल, फिर खाली स्थान है डैश के अतिरिक्त स्टेपल तंतु हैं। तो जब लंबाई के आधार पर हम तंतुओं का वर्गीकरण करते हैं तो दो भाग में होते हैं, एक होता है फिलामेंट और दूसरा होता है स्टेपल। इसमें पूछा गया सभी प्राकृतिक तंतु केवल किसके अतिरिक्त स्टेपल हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन में है ऊन, रेशम, कपास, लीलन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रेशम, क्योंकि रेशम के अलावा ऊन, कपास, लीलन जो सब, जो सारे तंतु हैं ये सब किसमें आ जाएंगे, स्टेपल में आएंगे। फिलामेंट में जो प्राकृतिक रेशा है एकमात्र आता है रेशम, जिसकी लंबाई बहुत ज्यादा होती है उसको फिलामेंट कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्षार के गर्म व सांद्र घोल में ऊन और सिल्क के तंतु, ऑप्शन ए है घुल जाएंगे, ऑप्शन बी है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ऑप्शन सी में है सिकुड़ जाएंगे, ऑप्शन डी में है फूल जाएंगे। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, घुल जाएंगे, क्योंकि जब क्षार का सांद्र घोल रहेगा तो उसमें ऊन और रेशम घुल जाएंगे, तो इसलिए ए हमारा सही हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखते हैं। अगला, भारत में सर्वोच्च सिल्क उत्पादन का क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर ए में है कर्नाटक और जम्मू कश्मीर, ऑप्शन बी में है कोलकाता, ऑप्शन सी में है हैदराबाद, ऑप्शन डी में है चेन्नई। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा option number A, Karnataka and Jammu Kashmir. Bharat में जहां सबसे ज्यादा सिल्क उत्पादन होता है वह है कर्नाटक और जम्मू कश्मीर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन स्वनिर्मित रेशम नहीं है? तो ऑप्शन ए में है मूगा रेशम, ऑप्शन बी में है लपेटा रेशम, ऑप्शन सी में है कता हुआ रेशम, ऑप्शन डी में है अरंडी रेशम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लपेटा रेशम। ठीक है, लपेटा रेशम जो होता है यह उत्पादित रेशम होता है, यह स्वनिर्मित रेशम नहीं होता। बाकी मूगा रेशम, कता हुआ रेशम, अरंडी रेशम, ये सब कैसे हैं? यह स्वनिर्मित रेशम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंडे से कीड़ा बनने तक की अवस्थाओं का कौन सा सही क्रम है? ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो इसमें वही हो जाएगा, अंडा, फिर लार्वा, फिर प्यूपा, फिर कीड़ा। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, अंडा, लार्वा, प्यूपा, कीड़ा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा तंतु रेशा प्राकृतिक फिलामेंट है? ऑप्शन ए में है रेशम, ऑप्शन बी में है सूत, ऑप्शन सी में है ऊन, ऑप्शन डी में है लिनन। तो जहां फिलामेंट की बात आती है और वो भी कौन से फिलामेंट की, प्राकृतिक फिलामेंट की, तो हमारा कौन सा रेशा आएगा? रेशम। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, रेशम एक प्राकृतिक फिलामेंट रेशा है। आज हम लोग इतने क्वेश्चन देखें, हमें आशा है कि आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आज इतना ही, धन्यवाद।